So hello everyone, welcome back to your channel. Well, पिछले दो एपिसोड से आप option trading को काफी एडवांस लेवल पर सीख रहे हो। आज एक लेवल और ऊपर हम जाने वाले हैं। वेल, आपने दो सिस्टम सर से सीख लिए थे जो हमने ट्रेड किया, क्यों किया, उसके पीछे लॉजिक क्या था। आपने स्ट्रैडल और स्ट्रैंगल को शॉर्ट करना सीखा, प्लस आपने एडजस्टमेंट भी सीखा। आज आप जो सीखने वाले हो वो ये सीखने वाले हो हमने ऑप्शन बाय करके कैसे पैसा बनाया, आप भी ऑप्शन बाय करके कैसे पैसा बना सकते हो, और Price Action और momentum trading को आज हम सर से सीखने वाले हैं। So sir we can start या
परफेक्ट। तो अभी एक पॉइंट ध्यान में रखो, जब भी option buying किया जाता है, राइट, option buying इसीलिए हम लोग करते हैं। बहुत सारे लोग मुझे बोलते हैं कि नहीं सर पैसा कम है इसलिए option buying करते हैं।
जी
एक साइकोलॉजी पॉइंट बताता हूँ, पैसा कम है इसलिए option buying अगर कर रहे हो तो it will become very difficult, क्योंकि ये एक आपका फील्ड होना चाहिए कि नहीं, हाँ आपको मोमेंटम कैच करना पसंद है, आपको शॉर्ट टर्म मोमेंटम में ट्रेड करना है, आपको ओवरनाइट रिस्क लेके जाना नहीं है, option selling करते हैं तो पोजिशनल लेके जाना नहीं है, intraday में खत्म करना है, आपको अच्छा लगता है प्राइस देखना बार बार।
right, हम्म
अगर आप ये सारे प्लान कर रहे हो तो option buying is your place, no issue.
hmm
लेकिन एक पॉइंट ध्यान में रखो, जहां पे कम पैसा लगता है, मिनिमम पैसा लगता है, आपको स्किल को थोड़ा बढ़ाना पड़ता है, करेक्ट। तो यहाँ पे दो गेम होता है, एक होता है ऑप्शन बायर्स का, एक होता है ऑप्शन सेलर का।
हम्म
अगर आप ये नहीं बनना चाहते, ऑप्शन बायर बनना है, तो आपको ये समझना पड़ेगा कि नहीं ऑप्शन सेलर का सेंटीमेंट क्या है, तब जाके बाइंग में पैसा बनेगा।
हम्म
ऑप्शन सेलर का सेंटीमेंट क्या होता है, जैसे इमेजिन करो अभी हम लोगों ने स्ट्रैडल स्ट्रैंगल जो सीखा था, हर एक जगह पे हम लोगों का एक स्टॉप लॉस था।
हम्म हम्म
that means हमको डर लग रहा है इसके नीचे जाएगा तो हमको डर लग रहा है, that means यहाँ पे हम लोगों का एसएल है, यहाँ पे हम लोगों का एसएल है, ये प्लान हम लोगों ने किया था।
हम्म हम्म
That means these are the place for option buyers.
हम्म
अगर आज मार्केट, जैसे मैंने बोला, trading जोन के अंदर 12:30 या फिर 1:30 के बाद 3:30 के अंदर, एक दो घंटे लास्ट के, उसके बाद अगर ये लेवल ब्रेक करता है 41,200 नीचे की तरफ, that the place for option buyer.
हम्म
पचास तीस चालीस रुपए का एसएल डालना है हम लोगों को, वन इस टू टू या वन इस टू थ्री का टारगेट, और अगर मिल गया फ्लो में वेल एंड गुड, और प्रीमियम भी कम हो चुके हैं, पैसा बहुत है। और यहाँ पे अभी आप देख रहे हो नो trading जोन में ट्रेड कर रहा है, ब्रेकआउट दिया नीचे की तरफ, ट्रेड कर सकते हैं। This the point one for option buyer.
Right
मैंने कैसे ट्रेड किया था ये मैं आपको बताता हूँ, which is in price action, किस तरीके से प्लान किया था। फर्स्ट थिंग, कल का रेजिस्टेंस यहाँ पे था, इमेजिन करो आप खुद सेल किए हो, क्योंकि यहाँ पे भी इतने लोग 41,500 में कल सेल किए होंगे, क्लोजिंग प्राइस के आसपास 41,340 या 400 के आसपास, that mean 100 रुपए मिल चुका था। उन लोग यहाँ पे ऐसे लगा के बैठे हैं। अगर ये ब्रेक करता है, this is the first place to buy.
Right,
जैसे हम लोग डिस्कस कर रहे थे लगाने के टाइम में, 41,600 अगर क्रॉस करता है, ये 100-150 पॉइंट के मोमेंटम कर सकता है, क्योंकि यहाँ पे एसएल्स है। तो ये प्लेस हो जाएगा आपका बाइंग करने के लिए। आप अगर खुलते ही साथ यहाँ से नीचे आए, यहाँ पे बाई करें, it will become difficult. क्यों? क्योंकि ऊपर रेजिस्टेंस है, नीचे सपोर्ट है, तो बहुत ज़्यादा स्पेस नहीं है। यहाँ पे कुछ लोगों का एसएल हिट हुआ है, कितने लोगों का हो सकता है ऑप्शन सेलर का हिट हुआ हो, हो सकता है फ्यूचर ट्रेडर का हिट हुआ हो। तो ये एसएल क्रॉस किया, it's a buying place. ये बाइंग, ये हम लोगों ने मिस किया सेटअप बनाते बनाते, मतलब हम लोग trading सेटअप लगाते लगाते। सेकंड क्या हुआ, मार्केट थोड़ा सा क्लीन कर दीजिए, Price Action में समझाता हूँ।
ओके परफेक्ट। तो मार्केट यहाँ पे एक रेजिस्टेंस बना नीचे है, आप देख रहे हो इसका 50% प्रीवियस ट्रेंड का, यहाँ से अगर हम लोग ट्रेंड मानेंगे यहाँ से 300 पॉइंट, यहाँ से 150 पॉइंट का करेक्शन हो गया।
हम्म
इसके बाद ट्रेंड डिसाइड होगा कहाँ जाना है, वेदर इट्स इन हमारा ट्रेड टाइम जोन में था या नहीं था। 10:30 के अंदर ये सारे एक्शन हो रहे हैं, मैंने आपको बताया था 9:15 से लेकर 10:30 के अंदर हमको ट्रेड करना है। पहला ट्रेड हम लोग मिस कर चुके हैं यहाँ से ये मोमेंटम, उसके बाद यहाँ से नीचे आया, उसके बाद देखेंगे ये कैंडल ये कितना तक रिवर्स हुआ है 50%। उसके बाद इमीडिएटली ब्रेकआउट दिया सिमिलर पॉइंट, यहाँ पे हम लोग का एंट्री, यहाँ पे एसएल। आपको price action लोअर लो यहाँ पे दिख रहा होगा, लास्ट स्विंग नीचे ब्रेक किया, ऊपर का स्विंग इंटैक्ट है, लो शिफ्ट हो रहा है नीचे की तरफ, यहाँ पे हम लोगों ने एंट्री किया, एसएल यहाँ पे डाला। टारगेट कहाँ तक होना चाहिए, लोग थोड़ा सा अनरियलिस्टिक हो जाते हैं मार्केट के अंदर। जनरली क्या होता है, टारगेट हम लोगों ने यहाँ पे ट्रेड किया वन इस टू टू प्लान करना था, यहाँ पे वन इस टू टू हम लोग प्लान करेंगे, लेकिन हमको देखना पड़ेगा नेक्स्ट सपोर्ट कहाँ पे, which is very important. Support यहाँ पे कहाँ पे हम लोगों ने पहले से आइडेंटिफाई किया है, दिस इज सपोर्ट, तो यहाँ तक हम लोग का फर्स्ट टारगेट हो जाना चाहिए।
right right
अगर पकड़ लीजिए ये सपोर्ट यहाँ पे होता तो मैं इसको बोलता कि नहीं हाँ चलो one is to four five भी ले सकते हैं, लेकिन अगर आप सपोर्ट रेजिस्टेंस देख नहीं रहे हो, क्योंकि ये यहाँ पे लोग यहाँ पे इधर बाय करेंगे या पोजीशन स्क्वायर अप करेंगे।
hmm hmm
मार्केट यहाँ पे आया, हम लोगों ने एग्जैक्टली यहाँ पे बुक कर लिया profit, With in two minutes हम लोगों को ग्यारह हजार मिल गया।
right. Right
with in two minutes यहाँ पे ट्रेड किए, दो तीन मिनट में आया, एग्जैक्ट प्राइस में आया, थोड़ा सा यहाँ पे रजिस्ट किया, फिर नीचे गया, लेकिन तब तक हम लोग का प्रॉफिट बुकिंग हो चुका था।
right.
टेन थर्टी के अंदर ऑलमोस्ट कैपिटल डबल की बात है, क्योंकि बीस हज़ार ट्रेड करके बीस तीस रुपये सौ सौ क्वांटिटी हम लोग को लेने के लिए इतना पैसा लगेगा, उतना ही यूज हुआ था, और उसके अगेंस्ट में दस पंद्रह हज़ार मिल गया। लेकिन इसके लिए you need to very watchful. लोग गलती क्या करते हैं, मार्केट खुला यहाँ पे 41,800 जा चुका है और कितना जाएगा, पी खरीद कर रख लो, ये नहीं करना है, हम लोग को वेट करना है, proper price action.
hmm proper price action trade करना है।
And seller को कहाँ डर होगा। अभी अगर थोड़ा हम लोग देखेंगे स्क्रीन को थोड़ा सा हम लोग क्लीन करेंगे,
जी।
आप अगर यहाँ पे खुद सोचो, अगर आप बाइंग करके रखे हुए मार्केट को, आपका स्टॉप लॉस कहाँ पे होगा, यहाँ पे। कोई अगर सेल किया है तो उसका स्टॉप लॉस यहाँ पे, अगर ये ब्रेक कर रहा है तो will going to buy, और यहाँ पे Price Action दिखा, फिर से बाइंग, ये ब्रेक किया फिर से बाइंग, लेकिन ये ब्रेक जब किया था तब हम लोग का नो ट्रेडिंग जोन पे चल रहा था।
हम्म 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 अब ये एक्सप्लेन कर दीजिए एक बार लोगों को कि why it was no trading zone.
क्योंकि जनरली क्या होता है, मॉर्निंग आवर के अंदर बहुत सारे लोग ट्रेड करते हैं, सपोर्ट रेजिस्टेंस अपना एडजस्टमेंट ऑल प्लान करते हैं।
हम्म
एंड सेकेंड, मार्केट में क्लोजिंग प्रोफेशनल के साथ होता है, प्रोफेशनल क्लोज करते हैं, ये बहुत सारे लोग बोलते हैं। अगर उनको ट्रेड करना है तो उन लोग एक या दो घंटा देखेंगे मार्केट कहाँ पे चल रहा है, कहाँ तक प्लान करना चाहिए। Nine thirty to ten, ten thirty के अंदर बहुत सारे लोगों का ट्रेड लेने के बाद इधर they going to wait for the target और अपना एडजस्टमेंट चलता रहेगा।
हम्म
इसके लिए 10 से साढ़े बारह बजे तक बहुत टाइम तक मोमेंटम नहीं आता, जैसे आज भी आप लोगों ने देखा बहुत बड़ा यहाँ पे ऑलमोस्ट हम लोगों ने एक डेढ़ घंटे में पाँच सौ छः सौ पॉइंट का मोमेंटम हुआ इनिशियल आवर में, उसके बाद 100 पॉइंट भी ये क्रॉस नहीं कर पा रहा, that to bank Nifty.
बिल्कुल बिल्कुल। right Right
तो दैट मीन्स ये ब्रेक करेगा। अभी बहुत अच्छा प्लॉट बन रहा है, ये सेलिंग में था, यहाँ पे ओवर कर रहा है, और सपोर्ट मल्टीपल टाइम हिट हो चुके हैं।
हम्म मल्टीपल टाइम
यहाँ पे एक बार हिट हुआ था, फिर एक बार हिट हुआ, ये कंटिन्यूसली हिट हो रहा है। दैट मीन्स अभी अगर ब्रेक करता है this a place for option buyer again.
right.
यहाँ पे तो ट्वेल्व थर्टी के बाद फिर से हम यहाँ पे ऑप्शन बाय कर सकते हैं। अभी आपका क्वेश्चन होगा कि नहीं कौन सा स्ट्राइक प्राइस ले। अगर पकड़ लो कि नहीं आपका इमेजिन करो कि नहीं आप एक डेढ़ घंटे के लिए देख के बंद करने वाले, आपको बड़ा प्रॉफिट नहीं चाहिए, आपको बीस तीस चालीस रुपए चाहिए।
हम्म राइट
पकड़ लीजिए आपको बीस तीस चालीस रुपए चाहिए, जैसे यहाँ पे क्विक मोमेंटम चाहिए, हाँ बीस तीस चालीस पॉइंट आपको चाहिए, तो आपको एट द मनी पे करना पड़ेगा, क्योंकि आप जल्दी निकलने वाले हो।
बीस तीस चालीस पॉइंट्स राइट
अगर आपको लग रहा है ट्रेंड बड़ा है, अच्छा पैसा मिल सकता है, ट्रेंड आपको क्लियर दिख रहा है, कुछ रेजिस्टेंस सपोर्ट नहीं दिख रहा है, बहुत बड़ा ट्रेंड दिख रहा है, थोड़ा सा आप ओटीएम में अगर करेंगे, जब ये एटीएम बन जाएगा आपको अच्छा प्रॉफिट देगा और आपका रिस्क कम होगा थोड़ा। option buying में हमेशा ये डर रहता है कि नहीं आप अपना अगर लॉसेस बुक नहीं किए एसएल के साथ, यहाँ पे अगर एसएल है, यहाँ पे क्रॉस किया, हो सकता है कि नहीं दस पंद्रह रुपए के बाद ये नीचे आ जाए। अगर यहाँ पे आप बुक नहीं करोगे it will go to zero.
या
ATM अगर जीरो हो गया तो आप फंस गए, क्योंकि आप दो सौ रुपये या वन एट्टी रुपीज अगर आपने खर्चा किया है पूरा खत्म हो गया, और इसको रिकवर करने के लिए आपको फिर दो तीन दिन लग जाएगा।
फंस गए।
तो इट्स ऑल अबाउट कि नहीं अगर आप बीस तीस रुपये में मैनेज कर सकते हो वेल एंड गुड, अदरवाइज आप थोड़ा सा ओटीएम जाके प्लान कर सकते हो। अगर आपको ट्रेंड और क्लियर दिख रहा है, मतलब लेट्स इमेजिन कि आपको डर लग रहा है, तो इनिशियली आप थोड़ा ओटीएम जा सकते हो, क्योंकि अगर सौ रुपये में आपने खरीदा है, जाएगा तो सौ रुपये मैक्सिमम जाएगा। ये ऑल अबाउट के नहीं आपका साइकोलॉजी का है। अगर आपका साइकोलॉजी इंटैक्ट है, मैं एसएल में निकाल ही दूंगा हंड्रेड परसेंट, गो फॉर एटीएम। अगर आप नहीं निकाल रहे हो तो फिर पैसा खत्म हो जाएगा, राइट। तो इसके लिए ये थोड़ा सा प्लान है। स्ट्राइक प्राइस आपको एटीएम या स्लाइटली ओटीएम आप प्लान कर सकते हो। अगर आपको क्विकली निकालना है, सौ डेढ़ सौ पॉइंट मिल गया, वन टू टू मिल गया, बंद कर दो। और उसके बाद बारह तीस के बाद, बारह तीस के बाद तो ऐसे भी एक्सपायरी दिन पे ट्वेल्व थर्टी के बाद अगर मोमेंटम कर रहा है, चांसेस आर वेरी है वही डायरेक्शन में अगर मिल गया तो पैसा मिल जाएगा। तो आपको सिंपल सिस्टम रखना है। और एक और एक पॉइंट मैं आपको बता देता हूँ, और एक सिस्टम आप पकड़ सकते हो। बारह तीस के बाद अगर बैंक निफ्टी या निफ्टी इधर हाई ब्रेक करे या लो ब्रेक करे, आप उसी डायरेक्शन में तीस रुपये या चालीस रुपये का एक ऑप्शन खरीद सकते हो, दैट टू कि नहीं दस रुपये का एसएल लगा के, तो आपका टोटल रिस्क है बीस से पच्चीस रुपये।
हम्म हम्म हम्म
इससे क्या होगा, it will going to be इधर डबल और ट्रिपल मिनिमम, उतना टारगेट आपको प्लान करना है। क्योंकि अगर बारह तीस के बाद ये नीचे गया, दो सौ पॉइंट भी मूव किया, आपको डायरेक्टली दो सौ पॉइंट मिल जाएगा, क्योंकि उस टाइम में प्रीमियम डीके हो चुकी है, हार्डली आपका स्ट्राइक प्राइस सौ दो सौ पॉइंट नीचे होगा।
राइट तो पाँच गुना पैसा हो सकता है।
हो सकता है, ये बहुत बार होता है, लेकिन ये चलेगा। आप दस बार ट्रेड लोगे, चार बार चलेंगे या तीन बार चलेंगे, हर दिन नहीं चलने वाला।
बट अगर तीन बार भी पाँच गुना पैसा हो रहा है तो पंद्रह गुना पैसा हो गया।
चार बार भी मिल गया तो बहुत है ना।
हम्म
मैं ये बोल रहा हूँ कि नहीं आप एक प्लॉट बना लो कि नहीं पैसा कहाँ कहाँ बन सकता है।
राइट
हर दिन अगर आपको पैसा कमाना है, you have to very sure कि नहीं स्टॉप लॉस कहाँ हिट होगा, स्टॉप लॉस कम करके जल्दी पैसा निकालना है, फिर एंट्री करना है, फिर निकालना है। अगर आपको रेगुलर चाहिए इतना सारा एनालिसिस अगर नहीं करना है तो फिर ये भी वीकली बेसिस में आप प्लान कर सकते हो, नो इशू।
राइट। तो आपकी momentum trading की जो अभी तक मुझे आपकी बात समझ आई वो ये आई कि एक तो आप सुबह सुबह ही प्लान करो, मार्केट खुलते ही एक से दो मिनट के अंदर, ठीक है,
करेक्ट करेक्ट नहीं नहीं, खुलने से पहले प्लान हो जाना चाहिए कि नहीं कहाँ पे सपोर्ट और रेजिस्टेंस कहाँ पे है,
खुलने से पहले, खुलने से पहले की एनालिसिस एक बार बताइए। ओके, सबसे पहली चीज है सपोर्ट और रेजिस्टेंस चेक करना पिछले दिन का, राइट।
कहाँ पे पिछले दिन का, क्योंकि क्या होता है, correct, क्योंकि क्या होता है प्रीवियस डे का प्राइस सबको याद रहता है, प्रीवियस डे का प्राइस सबको याद रहता है, कल यहाँ से टर्न अराउंड हुआ था, ये प्राइस हमारा रेजिस्टेंस है, कल प्राइस यहाँ पे सपोर्ट ले रहा है, this is the very good support बहुत सारे लोगों के माइंड में, तो these are the reacting levels, तो हमको ट्रेड करना है इसके अंदर।
तो this is a point number one, you can write, okay, you can write, राइट, hmm
अगर आपको कुछ इमेजिन करो मार्केट यहाँ खुलता, पाँच मिनट ब्रेकआउट पे भी हम ट्रेड कर सकते थे, ये खुला दो मिनट में भी हम ट्रेड कर सकते थे, हाँ ब्रेकआउट हो गया, क्योंकि ये ब्रेकआउट प्लस मोमेंटम और ये मॉर्निंग आवर है, तो ज़्यादा चांसेस है कि नहीं आपको ब्रेकआउट मिल जाएगा।
hmm राइट, ब्रेकआउट ऊपर की तरफ हो गया, right,
और इमेजिन करो कि नहीं आपको ब्रेकआउट पे ट्रेड लेना है, तो पहला एक ट्रेड या दो ट्रेड मतलब कम क्वांटिटी में पाँच मिनट ब्रेकआउट पे ट्रेड कर सकते हो या फिफ्टीन मिनट एक ब्रेकआउट पे ट्रेड कर सकते हो, जस्ट टू अंडरस्टैंड कि नहीं मार्केट आज जा रहा है नहीं जा रहा है।
राइट,
अगर चला गया वेल एंड गुड, नहीं गया तो कम लॉस होगा क्योंकि ये जस्ट टेस्ट है।
hmm
Otherwise you just have to wait for support resistance, क्योंकि बहुत क्लियर आज का ट्रेड तो बहुत क्लियर था कि नहीं यहाँ रेजिस्टेंस था यहाँ सपोर्ट था, तो इस तरीके का इजी।
right,
जिस दिन समझ में ना आए market, don't panic, don't trade.
या don't panic, don't trade, ये भी बहुत बड़ा रूल है, लिख लो।
हाँ, क्योंकि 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 चीज़ें क्या होती है, हमको हर दिन ऐसा कुछ गारंटी नहीं है। मार्केट में ऑप्शंस एक दिन में आपको टेन टाइम्स भी पैसा दे सकता है और एक दिन में ये जा भी सकता है। हाँ, तो इट्स ऑलवेज बेटर ना, जिस दिन आपको कॉन्फिडेंस नहीं है बेटर डोंट टेक ट्रेड, क्योंकि मार्केट बंद नहीं होने वाला, आपका पैसा खत्म हो जाएगा, ये नहीं होना चाहिए,
जीरो भी कर सकता है, राइट। तो एक तो यहाँ पे सपोर्ट रेजिस्टेंस लोगों को क्लियर हो गया होगा, दूसरा जिस दिन आपको समझ नहीं आ रहा उस दिन ट्रेड मत करो, ठीक है।
तो मत करो, करें
तीसरे दिन, तीसरी चीज़ ये है कि अगर आपको दिखता है रेजिस्टेंस ब्रेकआउट आ रहा है या सपोर्ट पे ब्रेकडाउन आ रहा है तो you can trade, but वो भी साढ़े दस से पहले पहले आपके अकॉर्डिंग।
correct. मेरे जब क्योंकि हम लोगों ने option buying इसीलिए चूज किया था कि नहीं कम पैसा है, टाइमिंग कम है, देख नहीं सकते ज़्यादा मार्केट, ओवरनाइट रिस्क लेना नहीं है, तो पहला आवर खत्म ना। अगर पहला आवर में जो होना है हो जाता है, क्योंकि बहुत सारे लोगों का मैं ये ऑब्जर्वेशन किया हूँ, पहले एक दो ट्रेड में उन लोग प्रॉफिट कमा लेते हैं, फिर दिन भर ट्रेड करना है करके करते हैं और ये पैसा चला जाता है।
हम्म, राइट।
तो बेटर है जो पैसा आ गया रख लो घर पे।
या, या फिर एक जैसे मतलब एक चीज़ मैं भी फॉलो करता हूँ कि साढ़े बारह के बाद आराम से देख कर कि क्या चल रहा है और उसके बाद ट्रेड करना। और एक्सपायरी पर तो आप बता रहे हो कि बहुत अच्छा प्रॉफिट देता है।
हाँ नहीं, इशू क्या है, एक्सपायरी डे पे वो चलेगा, लेकिन इशू क्या है ना, हमेशा हम लेफ्ट आउट एक फील करते हैं।
ओके,
जब साढ़े बारह बजे अगर मैं आके यहाँ पे देखूँ, मैं करेक्ट, तो ये क्या है ना, उसके कारण हमारा ट्रेड फिर गलत हो जाते हैं, हम साइकोलॉजिकली इफेक्ट हो जाते हैं।
हाँ कि इतना कुछ हो गया था, मैं क्या कर रहा था। ओके,
अगर आप वो इफेक्ट नहीं हो रहा, last one hour also can be the best time.
क्योंकि मतलब मैं आपको अपना बता रहा हूँ, जैसे आपने बोला आपके लिए फर्स्ट वन आवर, मैं पहले थोड़ा सा वेट करता हूँ, मिस हो गया हो गया कोई बात नहीं, क्योंकि मुझे इतना पता है कि भाई professionals will close the market, तो उस टाइम पर जो डायरेक्शन देंगे वो परमानेंट डायरेक्शन होने वाली है आज की।
हाँ। करेक्ट, हाँ। हाँ। Perfect, चलेगा चलेगा, कर कोई इशू नहीं।
तो this is, this is what I do, people can do both, you are saying.
Correct Correct, मैं बोल रहा हूँ कि जैसे मैंने बोला फर्स्ट आवर या लास्ट वन आवर टू आवर, ये बहुत अच्छा टाइम फ्रेम रहता है रेदर देन जो बीच का आवर रहता है।
हाँ।
लेकिन कुछ लोग होता है ना, मार्केट मैं अगर बोलूँ कि नहीं साढ़े बारह बजे ट्रेड लेना है तो कुछ लोग पहले से ट्रेड लेके खत्म कर चुके होंगे, तो फॉर उन लोगों के लिए ये ट्रेड है।
हाँ, राइट।
अगर आप वेट कर रहे हो तो definitely second half also can be the best place to trade again. लेकिन वही साइकोलॉजिकल थोड़ा आता है कि नहीं अरे प्राइस तो तीन सौ चला गया है, क्या पता पाँच सौ चला गया है। कभी कभी क्या होता है पहले वन आवर में ही मार्केट तीन सौ चार सौ पॉइंट चला जाता है, फिर ओवर करता है, तो ये लेफ्ट आउट फील होते हैं, इसके कारण इशू आता है।
राइट।
और एक करेक्ट, और एक साइकोलॉजिकल पॉइंट बताता हूँ बायर्स के लिए, don't calculate the total overall profit.
कि ये ये मैंने कैसे मिस कर दिया?
हम लोग क्या करते हैं, लेट्स इमेजिन यहाँ पे बाई किए एक सौ अस्सी रुपये में बाई किए सी, और मार्केट गया है आठ सौ रुपये तक यहाँ पे गया है, और मैंने क्या किया यहाँ पे बुक कर लिया है सिक्सटी रुपीज़ में।
राइट। राइट।
ये जब और सौ रुपये जाएगा या फिर दो सौ रुपये और जाएगा, हम लोग कैलकुलेट कर लेते हैं कि नहीं अरे मैं रखता तो और अस्सी जाता, साठ में जाता, सत्तर जाता। ये आपके माइंड में इशू क्रिएट करता है क्योंकि टारगेट हम लोग को नहीं पता है, हो सकता है पाँच सौ जाए, हो सकता है चार सौ जाए। इसके लिए option buying में थोड़ा डिफिकल्ट होता है क्योंकि प्रीवियस टाइम के एनालिसिस के हिसाब से वो फिर सोचता है कि नहीं इस बार भी जाएगा, और फिर टेक्निकल भूल जाता है कि नहीं हाँ यहाँ पे रजिस्ट कर रहा है तो बेटर है निकाल देते हैं, फिफ्टी परसेंट आ चुका है बेटर है निकाल देते हैं, वो वेट करता है नहीं प्रीवियस टाइम तीन सौ गया था, थोड़ा सा पुल बैक है फिर कंटिन्यू करेगा। वो सबसे बड़ा इशू है क्योंकि हम लोग हाई से जहाँ से एंट्री किए हाई तक कैलकुलेट कर लेते इतना पॉइंट मिल सकता है। नेवर कैलकुलेट, जो आया आपके पास वो आया है।
हम्म।
इसलिए इसलिए मैं बोला कि नहीं हम लोग अगर तीन सौ साठ रुपये कैलकुलेट किए थे सेलिंग में भी, तो मैं तीन सौ साठ आएगा करके एक्सपेक्ट नहीं किया हूँ, सौ रुपये का एसएल रखा हूँ, दैट मीन दो सौ रुपये आएगा करके सोच रहा हूँ, मिल गया तो वेल एंड गुड, बोनस है।
हम्म।
सेम यहाँ पे हमने एंट्री किया, फ्लो में निकल गया, हम फॉलो करते जाएंगे, पैसा मिल गया वेल एंड गुड, और नहीं मिला तो हमको क्विकली प्रॉफिट मतलब जो एसएल है हम निकालना पड़ेगा, बीस तीस चालीस जो भी एसएल होगा इसके नीचे।
वेरी नाइस। सो यहाँ तक कि आई होप लोगों को भी कॉन्सेप्ट समझ आ गया होगा आपका यहाँ पे सिस्टम तीन जो था कि आपको अगर बाइंग करके पैसा बनाना है तो वो आप कैसे बना सकते हो, लोगों को समझ आ गया होगा।
हाँ। अभी इशू क्या है कि देखो सिंपल सा चीज़ है, लेट्स से कि नहीं होता क्या है जनरली जब आप स्केल करते हो, option buying मैंने बहुत टाइम तक किया है, बहुत सारे लोगों को पता है। इशू ये होता है option buying के अंदर मेरे साथ, क्योंकि लेट्स इमेजिन मैंने दो लाख से स्टार्ट किया था या तीन, एक कैपिटल से स्टार्ट किया था, एक बड़ा हो गया, एक करोड़ हो गया। अभी क्या एक करोड़ कैपिटल में तो दस पंद्रह हज़ार हो जाएगा, अगर उसमें भी प्रॉफिट हो गया, लेट्स इमेजिन कि नहीं दो साल में कैपिटल पाँच करोड़ हो गया या तीन चार करोड़ हो गया, तब क्या? इसीलिए मैं option selling में आया, that doesn't mean that option buying में पैसा नहीं बनता, ये मेरा स्केलेबिलिटी इशू है।
हम्म।
इसीलिए मैं बोलता हूँ कि नहीं, हर एक चीज़ों का एक सर्टन लेवल तक लीवरेज आप खींच सकते हो, उसके बाद फिर आपको सिस्टम थोड़ा सा सोचना पड़ेगा आपके कैपिटल के हिसाब से।
हम्म।
For the beginners, for the one two three five lakh जितने भी कैपिटल है, this is more than enough to make money.
Right.
उसके बाद फिर स्केलेबिलिटी आप सीख जाओगे कैसे करना है। स्केलेबिलिटी के बाद क्योंकि पाँच करोड़ कैपिटल में तो एक लाख दो लाख क्वांटिटी खरीद सकते हैं, फिर उसको मैनेज करना डिफिकल्ट हो जाए क्योंकि मैं पूरा कैपिटल यूज करता हूँ so that I can make money out of it hundred percent. नहीं तो ऐसा हो ना पैसा बैंक में ही पड़ा हुआ है, यूज नहीं हो पा रहा, सेम चीज़ है। तो ये सब जगह पे पूरा पैसा यूटिलाइज करके भी आप पूरा पैसा कमा सकते हो और एसएल में स्ट्रिक्ट रहना पड़ेगा, इस तरीके से मैंने सिस्टम में बताया।
क्या बात है sir. So thank you so very much sir, आपने इतना टाइम दिया एंड I hope लोगों को सीखने को बहुत कुछ मिला होगा।
चलो।
फाइनली इसके बाद एक बहुत आप लोगों का फेवरेट टॉपिक है, बहुत बार कमेंट आया है कि जो ये लास्ट का हमारा जो एक घंटा बचता है, एक डेढ़ घंटा, और स्कैल्पिंग के ऊपर लोगों को सीखना, स्कैल्पिंग कैसे करते हैं।
ओके। हाँ। ओके।
सो सर तो खैर एक्सपर्ट हैं, तो अगर आप चाहते हैं कि सर के साथ एक और ट्रेनिंग रिकॉर्ड किया जाए जिसमें हम स्कैल्पिंग के ऊपर बात करें, तो आप कमेंट्स में लिख सकते हैं, I will share the comments. और अगर लगेगा सर को कि बहुत सारे लोग मांग रहे हैं, सो आपको टाइम देना पड़ेगा सर थोड़ा सा।
आई सी, बहुत बहुत ये हो चुका है, मतलब हेक्टिक हो चुका है, बट आई सी, अगर होता है तो हम करते हैं, don't worry about it.
Sure. So thank you so very much. You can definitely check out this channel. Sir का चैनल का लिंक डिस्क्रिप्शन में है and you can share this video जिससे ये वैल्यूएबल इन्फॉर्मेशन बहुत सारे लोगों तक पहुंचे। And definitely I will see you in the next video. Till the time you subscribe this channel and go self made.